अष्टावक्र गीता अध्याय 3। अष्टावक्र कहते हैं, आत्मा को अविनाशी और एक जानो, उस आत्मज्ञान को प्राप्त कर किसी बुद्धिमान व्यक्ति की रुचि धन अर्जित करने में कैसे हो सकती है। स्वयं के अज्ञान से भ्रम विषयों से लगाव हो जाता है, जैसे सीप में चांदी का भ्रम होने पर उसमें लोभ उत्पन्न हो जाता है। सागर से लहरों के समान जिससे यह विश्व उत्पन्न होता है, वह भी मैं ही हूँ, जानकर तुम एक दिन कैसे भाग सकते हो। यह सुनकर भी कि आत्मा शुद्ध चैतन्य अत्यंत सुंदर है, तुम कैसे जननेंद्रिय में असक्त होकर मलिनता को प्राप्त हो सकते हो। सभी प्राणियों में स्वयं को और स्वयं में सब प्राणियों को जानने वाले मुनि में ममता की भावना का बना रहना आश्चर्य ही है। एक ब्रह्मा का आश्रय लेने वाले और मोक्ष के अर्थ का ज्ञान रखने वाले का अमोद प्रमोद द्वारा उत्पन्न कामनाओं से विचलित होना आश्चर्य ही है। अंत समय के निकट पहुंच चुके व्यक्ति का उत्पन्न ज्ञान के अमित्र काम की इच्छा रखना, जिसको धारण करने में यह अत्यंत असक्त है, आश्चर्य है। इस लोक और परलोक से विरक्त नित्य और अनित्य का ज्ञान रखने वाले और मोक्ष की कामना करने वालों का मोक्ष से डरना आश्चर्य ही है। सदा केवल आत्मा का दर्शन करने वाले बुद्धिमान व्यक्ति भोजन कराने पर या पीड़ित करने पर ना प्रसन्न होते हैं और ना क्रोध ही करते हैं। अपने कार्यशील शरीर को दूसरों के शरीर की तरह देखने वाले महापुरुषों की प्रशंसा या निंदा कैसे विचलित कर सकता है। समस्त जिज्ञासाओं से रहित इस विश्व को माया में कल्पित देखने वाले स्थिर प्रज्ञा वाले व्यक्ति को आसन्न मृत्यु भी भयभीत कैसे कर सकता है। निराशा में भी समस्त इच्छाओं से रहित स्वयं के ज्ञान से प्रसन्न महात्मा की तुलना किससे की जा सकती है। स्वभाव से ही विश्व को दृश्यमान जानो, ऐसा कुछ भी अस्तित्व नहीं, यह ग्रहण करने योग्य है और त्यागने योग्य। देखने वाला स्थिर प्रज्ञायुक्त व्यक्ति क्या देखता है। विषयों को आंतरिक आसक्ति का त्याग करने वाले संदेह से परे बिना किसी इच्छा वाले व्यक्ति को स्वतः आने वाले भोग न दुखी कर सकते हैं और न सुखी कर सकते हैं। धन्यवाद।